अस्सलाम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही स्वादिष्ट जलेबी की रेसिपी, बिल्कुल halwai style, बिना सोडा, बिना बेकिंग पाउडर, बिना इनो और बिना खमीर के इसे बना के तैयार करेंगे। बिना कोई ज़्यादा मेहनत के, बिना कोई ज़्यादा झंझट के इस जलेबी को बना के तैयार करेंगे। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक बाउल में एक कप मैदा लिया है। अब मैदे में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हम बिल्कुल लम्स फ्री घोल तैयार कर लेंगे और बिल्कुल भी लम्स वगैरह नहीं होना चाहिए। अच्छे से इसे मिक्स करके इसका घोल बना लेना है। और ये बिना कोई भी ज़्यादा झंझट के जलेबी बन जाती है। बस आपको एक काम करना है, एक ट्रिक लगाना है, बिल्कुल halwai style जलेबी बन के तैयार होगी। देखिए तो बहुत अच्छा सा गोल बन गया है, देख सकते हैं आप कितना गाढ़ा है, कितना पतला ये है। तो अब इसे हम ढक के क्या करेंगे, ओवरनाइट के लिए रख देंगे। मेन प्रोसेस यही है, इसका खमीर तैयार हो जाएगा तो हमें ना किसी इनो की ना किसी बेकिंग पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी। तो ओवरनाइट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, देख सकते हैं हमारा जो घोल है, जो बैटर है, किस तरह का हो गया है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, एक कप जो मैदा है और ऐड करेंगे और इस वाले बैटर में उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ज़रूरत पड़ेगी तो और पानी को ऐड करेंगे, वरना नहीं करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह का हो गया है, तो पानी ऐड करना पड़ेगा थोड़ा सा। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, अच्छे से हमें मिक्स करना है, बिल्कुल भी कोई लम्स वगैरह नहीं होना चाहिए। तो देख सकते हैं इतना गाढ़ा गाढ़ा है, तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे ताकि ये थोड़ा सा पतला हो जाए। और ये वाली जलेबी को बनाने के लिए बस सिर्फ आपको एक ही काम करना है कि आज बनाना हो तो आप इससे ओवर नाइट में ही मैदा, इस तरह मैदा का घोल बना के रख दें और मॉर्निंग में आप बना सकते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है। हलवाई जो है इसी तरह से बनाते हैं, वो कभी भी बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा का यूज़ नहीं करते हैं। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो सिर्फ ओवरनाइट के लिए वो रखते हैं और अगर ठंडी का मौसम मौसम होता है तो वो दो दिन के लिए रख देते हैं। तो बैटर को आप देख सकते हैं किस तरह का है। तो इसे आप मिक्स करने के बाद ढक के रख देते हैं, इसकी चाशनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप मैदा लिया है, तो दो कप ही चीनी लेंगे और डेढ़ कप के करीब इसमें पानी ऐड कर देंगे ताकि चाशनी जो है बहुत अच्छी सी बन पाए। अब हाई फ्लेम करके इसमें हम उबाल आने देंगे और चीनी डाले हैं तो हम अभी इसे छोड़ेंगे नहीं, इसे चलाते रहेंगे जब तक चीनी हमारी मेल्ट ना हो जाए। तो देखिए बहुत अच्छा सा उबाल आ गया है। अब इस पॉइंट पे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। अगर आप इस तरह से बनाना चाहते हो तो इस तरह से भी बना सकते हैं, फूड कलर ना ऐड करें। तो बहुत अच्छा सा देखिए चाशनी में उबाल आ गया है। अब चेक करते हैं, चाशनी हमारी हल्की चिपचिपी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, मगर चाशनी हमारी थोड़ी सी चिपचिपी होनी चाहिए। चाशनी हमारी तैयार है, छः से सात मिनट लगा है चाशनी को बनाने में। तो इधर हम गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे चेक करेंगे तो ये बहुत अच्छा सा रेस्ट कर चुका है। अब इस बैटर को हम क्या करेंगे कि एक पाइपिंग बैग लिया है यहाँ पे मैंने। अगर आप ना पाइपिंग बैग अगर आपके पास ना हो तो नॉर्मल जो दूध की पैकेट आती है आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। इससे पहले जो मैंने जलेबी की रेसिपी शेयर की थी मिल्क के पैकेट से ही बना के तैयार किया था, तो आप सिंपली मिल्क का पैकेट भी ले सकते हैं। तो अब इस बैटर को हम इस पाइपिंग बैग में फिल करेंगे। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करते जाएंगे और बहुत ज़्यादा बैटर को हम इकट्ठे नहीं इसमें डाल देंगे, फिर बनाने में दिक्कत आएगी। तो इतना फिल कर लेंगे कि हमें आराम से इसे बना सकें। वीडियो थोड़ी सी भी अगर पसंद आ रही है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो इस तरह से हमारा कोन जो है बन गया है। अब ऊपर में हम क्या करेंगे कि अच्छे से रबड़ बैंड लगा देंगे ताकि हमें परेशानी ना हो इसे बनाने में। और जलेबी बनाने का बहुत ही इजी तरीका है फ्रेंड्स, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और इसे हम थोड़ा सा कट कर लेंगे, जितना हमको जलेबी को मोटा पतला बनाना हो उसी हिसाब से हम इसमें कट लगा देंगे। जितनी हमारी जलेबी मोटी बनती है उसी हिसाब से हमें कट लगा लेना है। देखिए जलेबी बनाने के लिए मैंने इस तरह का फ्लैट बर्तन यूज़ किया है और तेल भी बहुत ज़्यादा नहीं रखेंगे, थोड़ा सा मैंने कट लगा लिया है। अब इस तरह से घुमाते हुए और बीच में जाके हमें रुक जाना है। वाह, एकदम परफेक्ट जलेबी हमारी बन रही है। देख सकते हैं कैसे ऊपर आ रही है वो तेल में। परफेक्ट जलेबी की यही निशानी है, वो जैसे ही आप डालेंगे वो तेल में ऊपर तैरती हुई आ जाएगी। तो हाई फ्लेम करके इसे क्रिस्पी होने तक हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है और जब एक तरफ से हो जाएगा तो इसे उलट पुलट के हम फ्राई कर लेंगे। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। इसे मैंने बहुत अच्छे से सेक लिया है उलट पुलट के अच्छे से। अब इसे हम क्या करेंगे कि निकाल लेंगे। मेरी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है इसीलिए आपको आवाज़ ऐसी लग रही होगी। तो जलेबी जो है हमारी बहुत अच्छी सी फ्राई हो गई है। अब एक क्या करेंगे कि हम इसे निकालते जाएंगे और चाशनी अगर थोड़ी सी भी ठंडी हो गई होगी तो हम चाशनी को थोड़ा सा गर्म करके गरम गरम चाशनी में हम डाल देंगे। जैसे ही हम जलेबी को फ्राई करके निकालेंगे उसी टाइम हम चाशनी में डाल देंगे, थोड़ा सा भी वेट नहीं करना है। जलेबी जब गर्म रहेगी तभी चाशनी को एब्जॉर्ब कर पाएगी, वो रस में डूबी डूबी बनेगी, नहीं तो फिर वो रस एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है। और थोड़ा सा ऊपर से इस तरह से उलट पुलट के हमें अच्छे से कर लेना है ताकि चाशनी हमारी एकदम एकदम अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके। तो देखिए बहुत अच्छा सा हो गया। कुछ देर ही इसे हम चाशनी में रखेंगे और फिर उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। फिर उसके बाद हम दूसरा बैच आपको फ्राई करके दिखाते हैं। तो देखिए इस तरह से बिल्कुल परफेक्ट जलेबी हमारी बन के तैयार हुई। इतनी क्रिस्पी ये जलेबी बनी है, कोई कह नहीं सकता है कि ये आप घर पे बनाए हैं। तो इसी तरह से मैं आपको दूसरा बैच फ्राई करके दिखा देती हूँ। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी वो भी इस आसान सी रेसिपी को ट्राई कर सकें। तो अब इसी तरह से दूसरा बैच भी हम फ्राई कर लेंगे।
अब गरम गरम चाशनी में हम इसे डालते जाएंगे। तो देख सकते हैं जैसे ही फ्राई करके निकाला है मैंने तो चाशनी में उसी तुरंत डाल दिया है। अब इसे भी हम कुछ देर के लिए रखेंगे, फिर इसे निकालेंगे। अब इसी तरह से मैंने सभी को फ्राई कर लिया है।
बहुत ही परफेक्ट जलेबी हमारी बन के तैयार हुई है।
जलेबी बनाने का बहुत ही आसान तरीका फ्रेंड्स, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो चलती हूँ, इंशाअल्लाह फिर लौट के आऊँगी एक ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।